राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला बहुविकल्पी प्रश्न है, वित्त प्रशासन में सार्वभौमिक रूप से शामिल है जैसे वातावरण में ऑक्सीजन है, यह कथन किसने दिया? इसके विकल्प हैं Morstan Marx, Sardar Patel, Jawaharlal Nehru, Lloyd George. वित्त को ऑक्सीजन के रूप में बताने वाले विचारक एम मार्क्स यानी कि मोरस्टीन मार्क्स हैं। उनका कहना है कि वित्त प्रशासन में सार्वभौमिक रूप से शामिल होता है जैसे वातावरण में ऑक्सीजन होती है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, शून्य आधारित बजट क्या है? इसके विकल्प हैं, पहला विकल्प है जहां वित्त मंत्रालय पुराने कार्यक्रमों और योजनाओं के लिए एक शून्य लक्ष्य निर्धारित करता है। दूसरा है, यह वह है जहां शुरू होने वाले नए वित्तीय वर्ष के लिए खर्चे समंजित हैं जो शून्य से प्रारंभ होता है। तीसरा है जहां भारत में सीएसओ नई योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए लक्ष्य निर्धारित करता है। चौथा है सरकार के किसी विभाग स्थापना के लिए शून्य प्रावधान करते हैं। जब हम जीरो बेस्ड बजट की बात करते हैं तो यह वह है जहां शुरू होने वाले नए वित्तीय वर्ष के लिए खर्चे समंजित हैं और जो शून्य से प्रारंभ होता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न है, पहला लोकपाल बिल संसद में कब पेश किया गया था? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ अड़सठ, दो हजार बारह, दो हजार बीस, उन्नीस सौ बहत्तर। भारत में पहला लोकपाल बिल संसद में उन्नीस सौ अड़सठ में प्रस्तुत किया गया था। विकल्प क इसका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, उन्नीस सौ बयानबे के चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने किसे संवैधानिक स्थिति प्रदान की? इसके विकल्प हैं, पहला है नागालैंड और मिजोरम पंचायत, दूसरा है असम और त्रिपुरा नगरपालिका और पंचायतों को, तीसरा है ग्रामीण स्थानीय निकाय, चौथा है शहरी स्थानीय निकाय। जब हम भारतीय संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन की बात करते हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन ग्रामीण स्थानीय निकाय से संबंधित है और चौहत्तरवां संविधान संशोधन शहरी स्थानीय निकाय से संबंधित है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ शहरी स्थानीय निकाय उन्नीस सौ बयानबे के चौहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है और इसे चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा संवैधानिक स्थिति प्रदान की गई है। विकल्प घ इसका सही उत्तर है और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा नगर पंचायतों को 18 विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दिया है, जबकि जो ग्रामीण स्थानीय निकाय है उसमें 29 विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दिया गया है।
उनतीस विषय दिए गए हैं। पांचवा प्रश्न है, संविधान के किस संशोधन ने लोकसभा के मूल पाँच साल के कार्यकाल को बहाल किया? इसके विकल्प हैं चौवालीसवां संविधान संशोधन, ग्यारहवां संविधान संशोधन, नौवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन। हम जानते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो कार्यकाल था लोकसभा का, वह पाँच साल से बढ़ाकर छह साल कर दिया गया था। लेकिन पुनः चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसे मूल रूप से पाँच साल का कर दिया गया। यानी कि चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था, लोकसभा का मूल पाँच साल का कार्यकाल बहाल किया गया था। छठा प्रश्न है, सुशासन यानी कि गुड गवर्नेंस के बुनियादी सिद्धांत हैं। इसके विकल्प हैं विकेंद्रीकरण और भागीदारी, दूसरा है मानवाधिकार और कानून का शासन, तीसरा है पारदर्शिता और जवाबदेहिता, चौथा है ये सभी। जब हम गुड गवर्नेंस यानी कि सुशासन की बात करते हैं तो सुशासन में डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि विकेंद्रीकरण और पार्टिसिपेशन यानी कि भागीदारी, विकेंद्रीकरण और भागीदारी होती है। इसमें ह्यूमन राइट, मानवाधिकार और रूल ऑफ लॉ होता है। इसमें पारदर्शिता और जवाबदेहिता होती है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ ये सभी जो हैं सुशासन के बुनियादी सिद्धांत हैं। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ इसका सही उत्तर है। सातवां प्रश्न है, सामाजिक अनुबंध सिद्धांत यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी इस पर आधारित है। इसके विकल्प हैं राष्ट्रीयवाद, संविधानवाद, व्यक्तिवाद, समाजवाद। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी यानी कि सामाजिक समझौता सिद्धांत व्यक्तिवाद से संबंधित है। हॉब्स, लॉक, रूसो ने जो सामाजिक अनुबंध सिद्धांत दिया था वह व्यक्तिवादी विचारधारा पर आधारित है। आठवां प्रश्न है, आदेश की एकता यानी कि यूनिटी ऑफ कमांड का अर्थ है। इसके विकल्प हैं कि कर्मचारी को अपनी इच्छा से करने के लिए कई कार्य हैं। दूसरा है कि एक कर्मचारी को केवल एक वरिष्ठ से आदेश प्राप्त करना चाहिए। तीसरा है कि कर्मचारी को काम करने के स्तर पर निर्णय लेने के लिए होना चाहिए। चौथा है कि कार्यकारी को मालिक के आदेशों का पालन करना चाहिए। यानी कि यहाँ पर जब हम यूनिटी ऑफ कमांड की बात करते हैं यानी कि आदेश की एकता की बात करते हैं तो आदेश की एकता का अर्थ होता है कि जो कर्मचारी है वो केवल वरिष्ठ से आदेश प्राप्त उसको करना चाहिए। यानी कि यहाँ पर विकल्प को आदेश की एकता का अर्थ है कि एक कर्मचारी को केवल एक वरिष्ठ से आदेश प्राप्त करना चाहिए। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। आदेश की एकता को हम अंग्रेजी में यूनिटी ऑफ कमांड कहते हैं।
नौवां प्रश्न है, जीएसटी काउंसिल क्या करती है? इसके विकल्प हैं, जीएसटी फ्रेमवर्क में करों को शामिल करने के बारे में निर्णय लेती है। दूसरा है, प्राकृतिक आपदा के मामले में विशेष कर लगाना। तीसरा है, करों की दरों के बारे में निर्णय लेना। चौथा है, ये सभी। जब हम जीएसटी काउंसिल की बात करते हैं तो जीएसटी काउंसिल जीएसटी फ्रेमवर्क में करों को शामिल करने के बारे में निर्णय लेती है, प्राकृतिक आपदा के मामले में विशेष कर लगाना और करों की दरों के बारे में निर्णय लेना, ये तीनों ही कार्य जो हैं जीएसटी काउंसिल के हैं। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ, ये सभी इसका सही उत्तर है। दसवां प्रश्न है, केंद्रीय वित्त आयोग जो कि अनुच्छेद 280 के अंतर्गत आता है, किसके बारे में फैसला करता है? इसके विकल्प हैं केंद्र और राज्यों द्वारा सॉरी केंद्र और राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों के बीच विभाज्य पुल। दूसरा है राज्य और पंचायतों के बीच विभाज्य पुल। तीसरा है केंद्र और नगर पालिकाओं के बीच विभाज्य पुल। चौथा है केंद्र और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच विभाज्य पुल। जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 280 में केंद्रीय वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति के द्वारा हर पांच साल के लिए किया जाता है। जो केंद्रीय वित्त आयोग होता है यह केंद्र और राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों के बीच विभाज्य पुल है, यानी कि किसको कितना पैसा देना है वह केंद्रीय वित्त आयोग द्वारा निर्धारित किया जाता है, यानी कि वित्त का विभाजन केंद्रीय वित्त आयोग की सिफारिश पर किया जाता है। ग्यारहवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर सूची एक में का सूची दो से मिलान करना है। सूची एक में Minnowbrook conference, rational decision making, reinventing government, comparative public administration है और सूची दो में विचारकों के नाम हैं। जब हम मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं, मिनोब्रुक सम्मेलन का संबंध ड्वाइट वाल्डो से है। जब हम रेशनल डिसीजन मेकिंग की बात करते हैं, तर्कसंगत निर्णय बनाने की हर्बर्ट साइमन। जब हम रिइन्वेंटिंग गवर्नमेंट की बात करते हैं तो ऑसबर्न और गैबलर ने पुस्तक लिखी है रिइन्वेंटिंग गवर्नमेंट। जब हम कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो फ्रेडरिक इससे जुड़े हुए विचारक हैं। इस तरह से तीन चार एक दो इसका सही कूट है, इसको आप नोट कीजिएगा। बारहवां प्रश्न है, सुशासन को किस रूप में माना जाता है? इसके विकल्प हैं, पहला है अवसरों की समानता को प्रोत्साहन, दूसरा है कानून का शासन एवं भेदभाव के बिना कानून का कार्यान्वयन, तीसरा है न्यायपालिका में कुशल, निष्पक्ष और शीघ्र निपटान, चौथा है ये सभी। जब हम गुड गवर्नेंस की बात करते हैं तो उसमें अवसरों की समानता को प्रोत्साहन दिया जाता है, कानून का शासन होता है और भेदभाव के बिना कानूनों का क्रियान्वयन होता है और न्यायपालिका में कुशल, निष्पक्ष और शीघ्र निपटान की व्यवस्था होती है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ ये सभी जो हैं गुड गवर्नेंस के तत्व हैं।
तेरहवां प्रश्न है, किसने कहा कि सभी कानून के समक्ष समान है और संविधान की उत्पत्ति मानवाधिकार है? इसके विकल्प हैं A V Dicey, Fredericks, Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi. यह कथन ए बी डाइसी का है। ए बी डाइसी ने रूल ऑफ़ लॉ के बारे में कहा है कि सभी कानून के समक्ष समान है और संविधान की उत्पत्ति मानवाधिकार है। चौदहवां प्रश्न है, सामाजिक अंकेक्षण यानी कि सोशल ऑडिटिंग के क्या लाभ हैं? इसके विकल्प हैं, पहला है परियोजना के सामाजिक आर्थिक प्रभाव की जानकारी होगी, दूसरा है पैसे के अवयव से बचा जाएगा, तीसरा है भ्रष्टाचार कम होगा, चौथा है ये सभी। जब हम सोशल ऑडिटिंग की बात करते हैं तो सोशल ऑडिटिंग से परियोजना के सामाजिक आर्थिक प्रभाव की जानकारी मिलती है, पैसे के अवयव से बचा जा सकता है और भ्रष्टाचार में कमी आती है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ, ये सभी जो हैं सामाजिक अंकेक्षण सोशल ऑडिटिंग के लाभ हैं। पंद्रहवा प्रश्न है, भागीदारी विकास के बुनियादी सिद्धांत क्या हैं? यानी कि जो भागीदारी विकास की हम बात करते हैं वो किन सिद्धांतों पर काम करता है? यहाँ पर चार कथन दिए हैं। पहला है जन केंद्रित होती है, दूसरा है स्थानीय संसाधनों का उपयोग होता है, तीसरा है स्थानीय ज्ञान का उपयोग होता है, चौथा है सीमांत वर्गों को शामिल किया जाता है। यहाँ पर नीचे इसके कोट दिए हैं। जब हम भागीदारी विकास की बात करते हैं तो यह पब्लिक सेंटर्ड यानी कि जन केंद्रित होती है, यह स्थानीय संसाधनों के उपयोग पर आधारित होती है, यह स्थानीय ज्ञान का उपयोग करती है और इससे सीमांत वर्गों को लाभ मिलता है, सीमांत वर्ग इसमें शामिल होते हैं। इसलिए यहाँ पर एक दो तीन चार विकल्प, यहाँ पर जो विकल्प घ है ये वाला कोड बिल्कुल सही है। इसको आप नोट कीजिएगा, भागीदारी विकास के बुनियादी सिद्धांतों को। सोलहवां प्रश्न है, यहाँ पर तीन कथन दिए हैं और हमें कथनों के आधार पर नीचे कूट के बारे में बताना है कि कौन सा कूट सही है। पहला कथन है, नागरिक समाज पर एक जवाबदेह और पारदर्शी राज्य के लिए काम करता है। दूसरा है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 सभी कारपोरेट संस्थाओं द्वारा दी गई जानकारी को संदर्भित करता है। तीसरा है, सुशासन गरीबी को कम करता है। जब हम सिविल सोसाइटी की बात करते हैं, नागरिक समाज की बात करते हैं, तो नागरिक समाज एक जवाबदेह और पारदर्शी राज्य के लिए काम करता है, ये बिल्कुल सही कथन है। जब हम सूचना के अधिकार की बात करते हैं तो सूचना का अधिकार सभी कारपोरेट संस्थाओं पर लागू नहीं होता है, यह केवल जो सरकारी संस्थान है या सरकारी एजेंसीज हैं उनके ऊपर लागू होता है। इसलिए यहाँ पर जो दूसरा वाला कथन है ये सही नहीं है, क्योंकि इसमें लिखा है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 सभी कारपोरेट संस्थाओं द्वारा दी गई जानकारी को संदर्भित करता है, यह सही नहीं है, क्योंकि सूचना का अधिकार केवल सरकारी संस्थाओं पर ही लागू होता है। तीसरा, सुशासन गरीबी को कम करता है, यह भी सही है। इसलिए यहाँ पर एक और तीन वाला जो कूट है वह बिल्कुल सही है। विकल्प घ एक और तीन वाला कूट सही उत्तर है।
सत्रहवां प्रश्न है, वैश्वीकरण और उदारीकरण के युग में लोक प्रशासन द्वारा सामना की जाने वाली चुनौतियों के क्षेत्र है। यानी कि आज हम वैश्वीकरण और उदारीकरण के युग में रह रहे हैं तो जो हमारा लोक प्रशासन है वो किस तरह की चुनौतियों का सामना कर रहा है। इसके जो चार इसमें कथन दिए हैं, कारपोरेट प्रशासन का, आर्थिक स्थिरता का, कल्याणकारी उपाय का, पर्यावरण संरक्षण का। तो जब हम बात वैश्वीकरण और उदारीकरण करते हैं तो कहीं ना कहीं इसे कारपोरेट प्रशासन का की चुनौतियां, आर्थिक स्थिरता की चुनौतियां और वेलफेयर स्टेट या कल्याणकारी राज्य के उपाय की चुनौतियां आ रही हैं, क्योंकि जैसे जैसे वैश्वीकरण बढ़ा है, राज्य के कल्याणकारी कार्यों में कमी आ रही है। पर्यावरण संरक्षण, वैश्वीकरण और उदारीकरण से जो पर्यावरण के प्रति जो औद्योगिक औद्योगिक नीतियां हैं उसके पर्यावरण को नुकसान पहुंचा है। तो वैश्वीकरण और उदारीकरण ने कारपोरेट प्रशासन, आर्थिक स्थिरता, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा और पर्यावरण संरक्षण, इन सब के लिए चुनौती खड़ी करती है। ये सब जो है चुनौती है वैश्वीकरण और उदारीकरण के लिए। अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी याचिका भारतीय संविधान में विशेष रूप से प्रदान नहीं की गई है? इसके विकल्प हैं प्रतिषेध, परमादेश, अधिकार परीक्षा, व्यादेश। जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 की बात करते हैं तो उसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, प्रतिषेध, परमादेश, अधिकार परीक्षा, निषेधाधिकार ये है, लेकिन उसमें व्यादेश नहीं है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ व्यादेश जो है इस प्रश्न का सही उत्तर है। यह याचिका भारतीय संविधान में प्रदान नहीं की गई है। प्रतिषेध, परमादेश, अधिकार परीक्षा और हैबियस कॉर्पस बंदी प्रत्यक्षीकरण अनुच्छेद 32 में शामिल हैं। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके लिए संविधान का तिहत्तरवां संशोधन आरक्षण प्रदान करता है? जब हम भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन को पढ़ते हैं तो यह पंचायतों से संबंधित है और पंचायतों से संबंधित यह जो आरक्षण है उसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिलाएं ये तीनों शामिल हैं। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ ये सभी जो हैं तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत आरक्षण के लिए इन पर लागू होती है बातें। बीसवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। सूची एक का हमें सूची दो से मिलान करना है। सूची एक में व्यवस्थाएं या सिद्धांत हैं, सूची दो में उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सूची एक में क्लासिकल अप्रोच, दू-, दूसरा है ह्यूमन रिलेशन अप्रोच, तीसरा है बिहेवियर अप्रोच, चौथा है सिस्टम थ्योरी या सिस्टम अप्रोच। जब हम क्लासिकल यानी कि परंपरागत सिद्धांत की बात करते हैं तो यह संरचनाओं पर जोर देता है। जब हम ह्यूमन रिलेशन यानी कि मानव संबंध सिद्धांतों की बात करते हैं तो यह अनौपचारिक संगठन पर जोर देता है। जब हम बिहेवियर व्यवहारवादी सिद्धांत पर बात करते हैं तो यह तथ्य विन्यास पर जोर देता है और जो सिस्टम यानी कि प्रणाली सिद्धांत है वह पर्यावरण पर जोर देता है। इस तरह से तीन चार एक दो इसका सही कोट है। इसको आप पुनः मैच कर लीजिएगा।
इक्कीसवां प्रश्न है, भारत को किस लिए कल्याणकारी राज्य माना जाता है? यानी कि वो कौन सा भारतीय संविधान में ऐसी चीज है या ऐसे सिद्धांत हैं जिनके कारण भारत को वेलफेयर स्टेट माना जाता है? इसके विकल्प हैं मौलिक अधिकार, दूसरा है समान नागरिक संहिता के प्रावधान, तीसरा है राज्य के निदेशक सिद्धांत, चौथा है एससी और एसटी के लिए विशेष प्रावधान। जब हम भारत को वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं, भारत को वेलफेयर स्टेट मानने का जो मुख्य कारण है वह है भारतीय संविधान का भाग चार। भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक जो प्रावधान है वह वेलफेयर स्टेट को प्रदर्शित करते हैं। इसलिए यहाँ पर विकल्प गौ राज्य के नीति निदेशक तत्व भारत को वेलफेयर राज्य बनाते हैं। विकल्प गौ इसका सही उत्तर है। बाईसवां प्रश्न है, समाज में दबाव समूह में किसे शामिल किया जाता है? इसके विकल्प हैं आर्थिक समूह, केवल सार्वजनिक हित समूह, दोनों आर्थिक और सार्वजनिक हित समूह, और चौथा इनमें से कोई नहीं। जब हम प्रेशर ग्रुप की बात करते हैं तो समाज के जो आर्थिक और सार्वजनिक हित समूह हैं वे सभी दबाव समूह की श्रेणी में आते हैं, इसलिए विकल्प ग इसका सही उत्तर है। तेईसवां प्रश्न है, एनजीओ यानी कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है? इसके विकल्प हैं चैरिटी संगठन, सेवा प्रदाता, तीसरा है नागरिकों के सशक्तिकरण के लिए संगठन और भागीदारी संगठन, चौथा है ये सभी। जब हम एनजीओ की बात करते हैं तो एनजीओ में चैरिटी संगठन, सेवा प्रदाता और नागरिकों के सशक्तिकरण के लिए संगठन और भागीदारी संगठन, ये सभी जो हैं एनजीओ के अंतर्गत आती हैं। चौबीसवां प्रश्न है, सूचना का अधिकार लागू करने वाला पहला देश कौन सा था? इसके विकल्प हैं स्वीडन, ब्रिटेन, फ्रांस, श्रीलंका। सूचना का अधिकार अधिनियम भारत में 2005 में लागू हुआ था, 12 अक्टूबर 2005 में। लेकिन जब सबसे पहले देश की बात आती है तो सबसे पहले स्वीडन ने अपने यहाँ सूचना का अधिकार लागू किया था। पच्चीसवां प्रश्न है, लोक प्रशासन में सरकार की किस शाखा को व्यापक परिप्रेक्ष्य में शामिल किया गया है? इसके विकल्प हैं विधानमंडल, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये सभी। लोक प्रशासन में सरकार के विधानमंडल, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इन तीनों ही अंगों को शामिल किया जाता है, इसलिए यहाँ पर विकल्प घ ये सभी जो है सही उत्तर है। छब्बीसवां प्रश्न है, लोक प्रशासन का महत्व निरंतर बढ़ रहा है क्योंकि पहला विकल्प है युद्धरत राज्य की अवधारणा के बजाय कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को महत्व मिल रहा है। दूसरा है निजी क्षेत्र निरर्थक होता जा रहा है। तीसरा है ये दोनों, चौथा है इनमें से कोई नहीं। लोक प्रशासन का महत्व बढ़ने का जो मुख्य कारण है वह है युद्धरत राज्य की अवधारणा के बजाय वर्तमान में वेलफेयर स्टेट की अवधारणा को महत्व मिल रहा है, इसलिए लोक प्रशासन का महत्व बढ़ रहा है। विकल्प क इसका बिल्कुल सही उत्तर है। आज हर राज्य अपने नागरिकों को कल्याणकारी राज्य से जोड़कर उनके हितों की रक्षा करना चाहता है। वह युद्धरत राज्य की अवधारणा को एक साइड करके कल्याणकारी राज्य की भूमिका में आ चुका है। इसलिए लोक प्रशासन यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का महत्व निरंतर बढ़ रहा है। सत्ताईसवां प्रश्न है, सिविल सेवाओं की तटस्थता को लोकतांत्रिक सरकार को सबसे महत्वपूर्ण पहलू किसने माना? यानी कि जो हमारी सिविल सर्विस सेवाएं हैं उन्हें उनकी तटस्थता होनी चाहिए, उनकी न्यूट्रलिटी होनी चाहिए, ताकि जो लोकतांत्रिक सरकार है वो ढंग से काम कर सकें। ऐसा किसका मानना है? इसके विकल्प हैं Woodrow Wilson, Earl Attlee, Max Weber, Herbert Simon. ऐसा मानना वुड्रो विल्सन का है। वुड्रो विल्सन ने सिविल सेवाओं की तटस्थता पर जोर दिया ताकि लोकतांत्रिक सरकार जो है ढंग से काम कर सके और ये लोकतांत्रिक सरकार के सबसे महत्वपूर्ण पहलू में एक होती हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, अखिल भारतीय सेवाओं का जनक किसे माना जाता है? इसके विकल्प हैं लॉर्ड मैकाले, सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजाजी। भारत में अखिल भारतीय सेवाओं का जो जनक माना जाता है वह सरदार पटेल को माना जाता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। उनतीसवां प्रश्न है, भारत के महान्यायवादी के लिए भारतीय संविधान में किसमें प्रावधान किया गया है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद छिहत्तर, अनुच्छेद अठहत्तर, तीसरा अनुच्छेद छिहत्तर, अनुच्छेद सतहत्तर, चौथा अनुच्छेद सतहत्तर और अनुच्छेद अठहत्तर। भारतीय संविधान का अनुच्छेद छिहत्तर जो है वह अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी से संबंधित प्रावधान करता है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। तीसवां प्रश्न है, रॉबर्ट ओवन द्वारा समर्थित समाजवाद को कहते हैं। इसके विकल्प हैं वैज्ञानिक समाजवाद, सामूहिकवाद, श्रमिक संघवाद, आदर्श समाज समाजवाद। रॉबर्ट ओवन ने जो समाजवाद दिया था उसे हम आदर्श समाजवाद कहते हैं। समाजवाद शब्द को सबसे पहले रॉबर्ट ओवन ने ही पॉइंट किया था, तो उनके द्वारा जो समाजवाद दिया गया था उसे हम आदर्श समाजवाद कहते हैं। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। इकतीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि समाजवाद एक गिरगिट जैसा पंथ है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Lenin, Ramsey Muir, T S Green. समाजवाद को गिरगिट जैसा पंथ कहने वाले विचारक रैमजे म्योर हैं। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। बत्तीसवां प्रश्न है, सभी अधिकार इससे तुलनात्मक होने चाहिए। इसके विकल्प हैं धर्म, रिवाज, सामान्य हित, संस्कृत। सभी अधिकार सामान्य हित से तुलनात्मक रूप से होने चाहिए, उनसे सामान्य हित हो, ऐसे अधिकारों से हम कामना करते हैं, इसलिए विकल्प गौ सामान्य हित सही उत्तर है।
तैतीसवां प्रश्न है, अधिकार को कानूनी सिद्धांत के समर्थन का श्रेय किसे जाता है? यानी कि कौन सा विचारक है जो अधिकारों के कानूनी सिद्धांत का समर्थन करता है? इसके विकल्प हैं John Locke, Austin, Jeremy Bentham, Grotius. इसका सही उत्तर है जॉन ऑस्टिन। जॉन ऑस्टिन को हम कानूनी सिद्धांत का प्रवर्तक मानते हैं। चौंतीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि अधिकार यह सामाजिक जीवन की वह शर्तें हैं जिनके बगैर कोई भी आदमी सामान्यतः अपने आप को अपने से बेहतर नहीं महसूस कर सकता? इसके विकल्प हैं हॉब्स, हैरोल्ड लास्की, अरस्तु, जे जे रूसो। यह कथन हैरोल्ड लास्की का है। लास्की का कहना है कि अधिकार सामाजिक जीवन की वह शर्तें हैं जिनके बगैर कोई भी आदमी अपने आप को बेहतर महसूस नहीं कर सकता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। पैंतीसवां प्रश्न है, अधिकार का आदर्शवादी सिद्धांत जोर देता है। इसके विकल्प हैं सामाजिक विकास पर, आर्थिक विकास पर, नागरिक विकास पर, नैतिक विकास पर। अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत नैतिक विकास, मोरल डेवलपमेंट पर जोर देता है। इसका विकल्प घ सही उत्तर है। छत्तीसवां प्रश्न है, योग्यतम की उत्तरजीविता सिद्धांत का समर्थन किसने किया? इसके विकल्प हैं Adam Smith, Harold Laski, Herbert Spencer, Karl Marx. योग्यतम की उत्तरजीविता सिद्धांत का समर्थक हर्बर्ट स्पेंसर है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। सैंतीसवां प्रश्न है, जीवन का अधिकार वह है। इसके विकल्प हैं नैतिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार, नागरिक अधिकार, कानूनी अधिकार। जीवन का अधिकार जो है वह नागरिक अधिकारों की श्रेणी में आता है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। अड़तीसवां प्रश्न है, समानता का अधिकार है। इसके विकल्प हैं नागरिक अधिकार, नैतिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार, कानूनी अधिकार। समानता का अधिकार जो है वह नागरिक अधिकारों की श्रेणी में आता है। विकल्प ग इसका क इसका सही उत्तर है। उनतालीसवां प्रश्न है, किसने जीवन, आजादी और संपत्ति को आदमी का अहस्तांतरित अधिकार माना है? इसके विकल्प हैं John Locke, Hobbes, T S Green, अरस्तु। लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी को अहस्तांतरित अधिकार मानने वाला विचारक जॉन लॉक हैं। जॉन लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में भी ये अधिकार व्यक्ति के पास मौजूद थे। विकल्प को इसका सही उत्तर है। यानी कि राज्य बनने से पहले ही व्यक्ति के पास जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार था और ये अहस्तांतरणीय है, इनको किसी दूसरे को नहीं दिया जा सकता है।
चालीसवां प्रश्न है, अधिकार के आदर्शवादी सिद्धांत को कहते हैं। इसके विकल्प हैं तात्विक सिद्धांत, व्यक्तित्व सिद्धांत, वैज्ञानिक सिद्धांत, सामाजिक अनुबंध सिद्धांत। अधिकार के आदर्शवादी सिद्धांत को व्यक्तित्व सिद्धांत कहा जाता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। इकतालीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि संपत्ति अधिकार का स्रोत है? इसके विकल्प हैं मैकियावेली, अरस्तु, प्लेटो, लास्की। इसका सही उत्तर है मैकियावेली। मैकियावेली ने संपत्ति को अधिकारों का स्रोत माना है। मैकियावेली के बारे में आपने सुना होगा कि एक व्यक्ति अपने पिता की मृत्यु को भूल सकता है, लेकिन पैतृक संपत्ति को नहीं भूल सकता है। मैकियावेली ने संपत्ति और आर्थिक अधिकारों के बारे में कहा है कि व्यक्ति को भले ही आप मृत्युदंड दे दें, लेकिन उसको कभी भी उसके आर्थिक अधिकारों से वंचित नहीं किया जाना चाहिए। मैकियावेली ने आर्थिक अधिकार को बहुत अधिक महत्व दिया है। वह संपत्ति के अधिकार को अधिकारों का स्रोत मानता है। बयालीसवां प्रश्न है, सभी संपत्ति चोरी है, यह अभिमत किसका था? इसके विकल्प हैं J S Mill, Adam Smith, Karl Marx, Proudhon. सभी संपत्ति चोरी है ऐसा मानना प्रोधो का है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। तैतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विचारवादी शासकों द्वारा संपत्ति रखने के समर्थन में नहीं था? इसके विकल्प हैं अरस्तु, प्लेटो, लास्की, उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है प्लेटो। प्लेटो ने अभिभावक वर्ग, जिसमें वह सैनिक वर्ग और शासक वर्ग को रखता है, उसके लिए वह परिवार और संपत्ति के साम्यवाद की बात करता है। यानी कि अरस्तु ने प्ले तो माफ कीजिए, प्लेटो ने जो अभिभावक वर्ग है, संरक्षक वर्ग है, उसके लिए कहा है कि वह संपत्ति का और परिवार का साम्यवाद सिद्धांत अपनाएगा। यहाँ पर विकल्प ख सही उत्तर है। प्लेटो ने न्याय के लिए शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और उत्पादन वर्ग तीन तरह की श्रेणी को बांटा था। उसका मानना था कि जो व्यक्ति जिस कार्य के लिए बना है उसे वही कार्य करना चाहिए और यहाँ पर वह अपने राज्य की भलाई के लिए सैनिक वर्ग और शासक वर्ग से के लिए संपत्ति और परिवार के साम्यवाद की बात करता है, लेकिन उत्पादन वर्ग के लिए कहता है कि वह परिवार और संपत्ति रख सकते हैं। इसलिए यहाँ पर विकल्प ख प्लेटो इसका सही उत्तर है। चौवालीसवां प्रश्न है, लिबर्टी शब्द लैटिन के इस शब्द से लिया गया है। इसके विकल्प हैं level, lingua, labour, liver. Liberty शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द लीवर से हुई है। यहाँ पर विकल्प ख लीवर सही उत्तर है।
पैंतालीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि आज़ादी नैतिक कानून पालने में ही शामिल है? इसके विकल्प हैं G D S Cole, Spinoza, Karl Marx, Barker. इसका सही उत्तर है स्पिनोजा। स्पिनोजा ने कहा कि आज़ादी नैतिक कानून पालने में ही शामिल है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। छियालीसवां प्रश्न है, समानता की होड़ में आज़ादी की आशा को धूल में मिला दिया, यह किसने कहा? इसके विकल्प हैं Lord Acton, Austin, Poland, Lord Bryce. इसका सही उत्तर है लॉर्ड एक्टन। लॉर्ड एक्टन ने कहा कि समानता की होड़ में आज़ादी की आशा को धूल में मिटा, मिला दिया है। सैतालीसवां प्रश्न है, लोकतंत्र के दो खंभे हैं, आज़ादी और इसके विकल्प हैं कानून, समानता, भाईचारा, अधिकार। लोकतंत्र के दो स्तंभों में आज़ादी और समानता को लिया जाता है। यहाँ पर विकल्प ख समानता इसका सही उत्तर है। अड़तालीसवां प्रश्न है, जस्टिस शब्द यह लेटिन के इस शब्द से लिया गया है। इसके विकल्प हैं जस्ट, जस, जॉइंट, जज। जस्टिस शब्द लेटिन भाषा के जस शब्द से लिया गया है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। उनपचासवां प्रश्न है, न्याय यह तत्वतः है। इसके विकल्प हैं कानूनी धारणा, नैतिक धारणा, सामाजिक धारणा, चौथा है जटिल धारणा जिसमें सभी धारणाएं सम्मिलित हैं। जब हम न्याय की बात करते हैं तो न्याय अपने आप में एक जटिल कॉम्प्लेक्स धारणा है जिसमें सभी धारणाएं सम्मिलित होती हैं, इसलिए विकल्प घ इसका सही उत्तर है। पचासवां और अंतिम प्रश्न है इस पेपर का, विशिष्ट वर्ग सिद्धांत के व्याख्याता। इसके विकल्प हैं राजनीतिक समानता में विश्वास रखते थे, दूसरा है शासक और प्रजा के बीच की समानता में विश्वास रखते थे, तीसरा है शासक और प्रजा के बीच की समानता में विश्वास नहीं रखते थे, चौथा ऊपरी सभी तीनों सिद्धांतों में विश्वास रखते थे। जब हम अभिजन वर्ग सिद्धांत को पढ़ते हैं, एलिट थ्योरी को पढ़ते हैं, तो उनका मानना है कि कुछ लोग शासक बनने के लिए तो कुछ लोग शासित होने के लिए पैदा हुए हैं। तो इसका मतलब यह है कि शासक और प्रजा यानी कि राजा और प्रजा समान नहीं है। कि जब यह कह दिया है कि कुछ लोग राजा बनने के लिए तो कुछ लोग प्रजा बनने के लिए इस पृथ्वी में आए हैं, तो इसका मतलब है कि जो अभिजन वर्ग के सिद्धांत वाले हैं, विशिष्ट वर्ग सिद्धांत के समर्थक हैं, उनका मानना है कि शासक और प्रजा के बीच की समानता में विश्वास नहीं किया जा सकता है। इसलिए यहाँ पर विकल्प ग जो है, विशिष्ट वर्ग सिद्धांत की व्याख्याता शासक और प्रजा के बीच की समानता में विश्वास नहीं रखते हैं, सही उत्तर है। विशिष्ट वर्ग सिद्धांत में आप पैरेटो, मोस्का, रॉबर्ट मिशेल्स को पढ़ सकते हैं। यहाँ पर विकल्प ग इसका सही उत्तर है। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने एक से लेकर पचास तक के प्रश्नों का अध्ययन किया है। इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।